दोस्तों, मैं हूँ दिनेश के वोरा, Channel 5 Hindi में आपका स्वागत है। सरकार की डिसइन्वेस्टमेंट पॉलिसी के अंदर अभी जो नया प्रपोजल आया है वो काफी टाइम से चल रहा है कि भारत पेट्रोलियम को, जिसमें सरकार के इक्यावन परसेंट से ज्यादा के शेयर्स हैं, पूरा आउटराइटली बेचा जा रहा है। सरकार की अपनी रेवेन्यू की हालत इतनी ज्यादा खराब हो चुकी है कि उसे समझ नहीं आ रहा कि वो क्या करे। आज जीएसटी के अंदर दस हजार करोड़ कम कलेक्शन हुआ है, एक लाख करोड़ से घट के इक्यावन हज़ार करोड़ पे आ गया। सरकार के होश उड़ गए हैं, तोते उड़ गए हैं। सरकार को नहीं समझ आ रहा कि मैं क्या करूं। शरीर ठंडा पड़ रहा है ऐसा लग रहा है। ऊपर से बहुत सारे चीजों को मोनेटाइज करने की बात हो रही है। मोनेटाइज करने का हिंदी मतलब होता है कि आप दिवालिया हो गए, अपनी चीजें बेच के गुजारा कर रहे हैं। भारत पेट्रोलियम भारत की प्रमुख कामधेनु गाय, उसको बेचने की तैयारी हो रही है। ये कंपनी ने पिछले साल 8,300 करोड़ का कॉर्पोरेट टैक्स दिया और करीब इतना ही डिविडेंड दिया, पंद्रह सोलह हजार करोड़ एक साल में दिया, और तेल के ऊपर जो टैक्स है वो अलग से है। और सुना इसको पचास बावन हजार करोड़ में बेचा जा रहा है आउटराइटली। ये तीन साल में इतना पैसा करके आपको दे देगी और उसके बाद देती रहेगी हर साल। आप अपनी कामधेनु गाय क्यों बेच रहे हो? कौन है वो लोग जो इसको रिकमेंड कर रहे हैं? ये हमारे पुरखों द्वारा कमाई हुई दौलत है। पिछले पैंसठ सालों में उन्होंने ये कामधेनु गाय खड़ी की है। ये है इंडियन ऑयल है, हिंदुस्तान पेट्रोलियम है, ओएनजीसी है, इनसे हमको सबसे ज्यादा टैक्स मिलता है। कल ही मैंने एपिसोड किया था कि चार लाख करोड़ से ज्यादा का हमें पैसे मिलते हैं केंद्र सरकार को सिर्फ ऑयल एंड पेट्रोलियम से। आप उसको बेच रहे हैं। और अभी जो खबर आई है कि प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि कुछ और एसेट हम बेच सकते हैं, मोनेटाइज कर सकते हैं, एक लाख पांच हजार करोड़ की अपेक्षा हम दो लाख करोड़ से ज्यादा बेच सकते हैं। देश बेच के देश चलाओगे, घर बेच के घर चलाओगे, घर के बर्तन भांडे बेच के, घर का टीवी फ्रिज बेच के घर चलाओगे। प्रधानमंत्री जी, भारत पेट्रोलियम मत बेचिए, ये हमारी आपसे अपील है, हर प्रबुद्ध हिंदुस्तानी की अपील है। भारत पेट्रोलियम हमारी कामधेनु गाय है, वो एक सोने की मुर्गी है जो हर साल अंडे देती है, हमेशा अंडे देती है, हर महीने आपको टैक्स देती है साहब। वो वो आपसे लेती कुछ भी नहीं है। प्लीज मत बेचिए उसको। इसको बेचने का मतलब है देश को बेचना है, देश को उनके हाथों में सौंप देना है। प्लीज मत कीजिए ऐसा। ये पुरखों द्वारा कमाई हुई दौलत है। हमने तो एक भी पीएसयू नहीं बनाया पिछले छह साल के अंदर। सही बात है ना मोदी जी, सारे पीएसयू पहले बने थे और इन्हीं पीएसयूज को आप बेच बेच के अपने खर्चे चला रहे हैं और आप कहते हो पिछले पैंसठ सालों में कुछ नहीं हुआ, तो फिर किसको बेच रहे हो? अगर पैंसठ सालों में कुछ नहीं हुआ तो कौन सी इंडस्ट्री आपको टैक्स दे रही है? अगर पैंसठ सालों में कुछ नहीं हुआ तो कहां से एग्रीकल्चर प्रोडक्शन आ रही है? अगर पैंसठ सालों में कुछ नहीं हुआ तो कहां से इतना आईटी डेवलप हो रहा है? पैंसठ सालों में कुछ नहीं हुआ तो कहां से सीईओ के, माइक्रोसॉफ्ट के और गूगल के सीईओ निकल के आ रहे हैं? बताइए ना हमें।
मुझे याद आता है वो शब्द अटल बिहारी वाजपेयी के, जब हिंदुस्तान के 50 साल हुए थे तो बीजेपी गवर्नमेंट नहीं थी, तो एक जॉइंट सेशन हुआ था पार्लियामेंट का, जहां अटल जी ने एक हिस्टोरिक स्पीच दी थी, जहां अटल जी ने कहा था कि कहने को बहुत कुछ है, शिकायतें भी बहुत हैं, बहुत कुछ ऐसा है जो होना चाहिए था, लेकिन बहुत कुछ हुआ है इन 50 सालों में। भारत ने आशातीत तरक्की की है, विकास किया है, इसमें कोई शक नहीं है, दो राय नहीं है। ये शब्द है अटल बिहारी वाजपेयी के, और हम उसको नकार नहीं सकते। ये अटल बिहारी ने कहा था। उनको नकारने का मतलब है, ये अटल बिहारी जी के शब्द हैं, उनको नकारने का मतलब है कि हम अपने जवानों, किसानों, मजदूरों, शिक्षकों, साइंटिस्ट, इनके पुरुषार्थ के ऊपर पानी फेर रहे हैं। ये शब्द यूज किए, पुरुषार्थ के ऊपर पानी फेर रहे हैं। 50 साल पूरे होने के ऊपर वो महान आत्मा जो आज हमारे बीच नहीं है, उन्होंने ये शब्द कहे थे। और आप कहते हैं पहले 65 सालों में कुछ हुआ ही नहीं, इस देश में कुछ था तभी आप यहां तक पहुंचे हैं ना। प्लीज भारत पेट्रोलियम की कामधेनु गाय को मत बेचिए। ये हमारा गौरव है, हमारा गर्व है, इस देश का प्राइड है ये। शुक्रिया आपका हमारे साथ बने रहने के लिए।